दुनिया भर में कॉटन उत्पादन गिरने की आशंकाओं से इस बार कपास के भाव आसमान छू रहे हैं। एमसीएक्स पर कपास के भाव लगातार पचास हजार रुपए के ऊपर बने हुए हैं। अगस्त 2022 में अब तक कपास के भाव चौदह फीसदी उछल चुके हैं। अमेरिका के कृषि विभाग द्वारा इस बार अमेरिका, अमेरिका में कॉटन उत्पादन के अनुमान को बारह दशमलव जीरो एक करोड़ बेल से घटाकर ग्यारह दशमलव सात जीरो करोड़ बेल्स कर दिए जाने के बाद से कॉटन की वैश्विक कीमतों में और उछाल आने की संभावना है। जानकारों की माने तो अमेरिका में सूखा पड़ने से उत्पादन गिरने की आशंका बढ़ गई है। टेक्सास में उनतीस लाख बेल्स कपास का उत्पादन होने की उम्मीद है। 2021 में टेक्सास में 70 लाख बेल्स कपास पैदा हुई थी। अगर भारत की बात करें तो देश में भी कैरी ओवर स्टॉक में कमी आई है। यही नहीं, मानसून असंतुलन में भी की वजह से भी नई फसल का उत्पादन गिरने की संभावना व्यक्त की जा रही है। वहीं हरियाणा और पंजाब में पिछली बार की तरह इस बार भी गुलाबी सुंडी का कहर कपास की फसल पर देखा जा रहा है। हरियाणा के कई जिले इससे प्रभावित हुए हैं। वहीं दूसरी तरफ भारी बारिश से गुजरात, महाराष्ट्र में भी कॉटन की फसल को नुकसान हुआ है। वहीं उत्तर भारत में कम तो कुछ इलाकों में कम बारिश से कपास की फसल की कम बुआई हुई है और समय पर बारिश न होने से खड़ी फसल को भी नुकसान हुआ है। इन सब कारणों से भी घरेलू कपास उत्पादन में कमी आने की आशंका से भाव को सपोर्ट मिलता दिखाई दिया है। वहीं अगर कॉटन की चाल पर नजर डालें तो अप्रैल में कॉटन में छह फीसदी का उछाल देखने को मिला, जबकि मई में आठ फीसदी तो जून में चार फीसदी की तेजी दर्ज की गई। हालाँकि जुलाई में कॉटन में चौदह फीसद की गिरावट देखने को मिली है, लेकिन अगस्त में अब तक इसमें चौदह फीसद की तेजी भी आ चुकी है। कॉटन की ऊंची कीमतों से इंडस्ट्री परेशान है। स्पिनिंग मिल ऊंची कीमत होने के बावजूद कॉटन खरीदने पर मजबूर हैं। कॉटन की बढ़ती कीमतों के कारण मिलों की मांग है कि वो कॉटन को एमसीएक्स से हटाया जाए। तो लगातार इंडस्ट्री सरकार से मांग कर रही है कि बढ़ती कीमतों की वजह से इंडस्ट्री को काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है, इसलिए कॉटन को एमसीएक्स वायदा से हटाया जाना चाहिए। Bureau report, market times TV.